कार्ड और इस पिपल कार्ड के अंदर क्या होगा और यह होता क्या और किस तरीके सा आप इसे यूज करोगे तो मैं आपको इस वीडियो में पूरा डेटियल में बता रहा है लो तो हाला कि अगर बात करें पिपल कार्ड की तो यह पिपल कार्ड एक ऐसा बिजनेस वर्चुल मेडिया की सारे लिंक्स इस वर्चुल कार्ड में सेव होंगी दोस्ता अगर आप फ्रील आंसर हो या फिर कोई इंफ्लुएंसर हो या फिर कोई बीजिसमेन तो अगर आपको बिजनेस कार्ड की जुरुत परती है जिसमें आप अपना कॉंटेक्ट डीटेल दे सकते हो अपना आप करते क्या हों आपकाests क्वाल बीन होताइक्स क्वालिपकेशन क्या है अब उन्हों लिंक्स कार्ड होगा तो गुछ इस तरीके सीजस्ट आपको और अगर उसे अगर किसी को जोरोत पड़े आपके डीडियल के बारे में तो आप सीधे उन से कह सकते कि भाई आप गूगल पर जाके सर्च कर लो आपको मिल जाएगा वर्चुल बिजनस काड में दोस्तों आप अपना वही इंफरमेशन आप सेयर करना जो लोगों को के साथ आप सेयर करना अगर आप कोई बड़ा बिजनस है तो आप विजिटिंग कार्ड बनाते हो और अगर कोई आए आपसे मांगे आपका कॉंटेक्ट दे तो आप एक विजिटिंग कार्ड निकाल के देते तो ठीक उसी की तरह यह वर्चुल बिन्योस कार्ड भी होगा जिसमें आप अपना न सही इंफरमिशन होगा सही इंफरमिशन होगा और फ्रॉड होने का चांच से भी कम हो जाएगा तो इससे लोगों को आसानी पड़ेगी आपसे कॉंटेक्ट करने में तो इस तरीके सा आप यह जो वर्चुल बिजिनस कार्ड काम करता है और मैं आपको इस वीडियो में बता आप यह सारी चीज़ा कैसे करोगे अपना पीपल कार्ड कर सकते हो और इससे यह आपको फायदा हुआ कि आपका जो ट्रॉस्टेड इंफरमिशन है जो आप खुद प्रॉइट करोगे लोगों के लिए जो पब्लिक होगा आप उससे गूगल के सर्च इंजन में इंडेक्स कर सकते हो और जब भी कोई आपका नाम सर्च करेंगा गूगल में तो आपको कार्ड है वो उसको हो जाएगा और आपसे रिलेट से जो भी इनफॉरमिशन उसको चाहिए वहां से ले सकता है तो आपको वही इनफॉरमिशन सेर करना है जो आप चाहते हों कि यह पब्लिक हो तो just आपको क्या करना है simple सा अपने phone में जाना है Chrome खोलना इसमें और यहाँ पर search करना है add me to search just आपको यहाँ पर type करना है add me to search और इसके बाद search कर लेना है तो add me to search लिखके just आप जहां search करोगे तो उपर यहाँ पर कुछ इस तरीके से यह feature दिख रहा है आपको यह add yourself to google search तो आप देशकतो just for example के लिए अगर मैं देखा होती यहाँ पर view example का option है अगर आप उस पर क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके से आपको देखेगा और get started पर क्लिक करते ही कुछ इस तरीके से आपका यह open हो जाता है जिसमें आप पूरा detail दोगे और उसको create करोगे लेकिन उससे पहले आपको अपना mobile number डालके से register करना पड़ेगा कुल मिला जो लाकि मतता है कि verification है छोटा सा तो आपको अपना mobile number यहाँ पर register कर लेना है तो जो भी country यह मेरी country यहाँ पर select कर लाता हूँ mobile number डालने को आपको कुछ इस तरीके से next करना है यहाँ पर verify phone number तो यह मेरा OTP यहाँ अपना OTP यहाँ इंटर करता हूँ और उसके बाद आपको next पर click कर देना है तो click करते ही कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर दिखेगा और यहाँ पर आप अपना नाम और email ID चेंज नहीं कर सकते क्योंकि जो आप जिस भी email ID से आप login करोगे वही उसी का नाम और उसी की email ID यहाँ पर add हो जाएगी तो मैं फटा-फटा सारा detail में भर लिया हूँ जो main main चीज तक कि वीडियो चादर लंबा ना हो तो आप कुछ चीटी से आपने पड़ा है जिस भी कॉले से आपने पड़ा है वहाँ पी आप्शन दिख जाएगा तो वहाँ पर add कर देना social media profiles जो अगर आपको add करना है तो आप यहाँ पर Facebook हो गया Instagram हो गया Twitter हो गया YouTube हो गया Pinterest हो गया मतलब LinkedIn होगा मतलब जितनी भी social media accounts आपने आपका है उ यहाँ पर लिंक कर सकते हो अगर आप चाहते हो तो जब सब पुछ उचा प्रिव्यू पर क्लिक करूं तो कुछ इस थरीके से आपको जो मतलब people card हो दिखेगा लोगों को जब भी लोग देखेंगे तो जो आप देख सकते हो इस सारा detail जो भी आपने दिया है मतलब जो हाला यहाँ पर detail में दिया है तो कुछ इस तरीके साब को देखेंगे जैस आपको save पर क्लिक करना है तो यह जो चीज़े successfully save हो जाएंगी और देख सकते यह शॉटली जो search engine में भी यह index हो जाएगा और जब भी कोई search करेगा तो आपको कुछ इस तरीके से आप दिखेगा आप द option को आप जब बन चाहिए तक कभी इडिट कर सकते हैं यहाँ पर जो इडिट का option दिख रहा है आपको उस पर क्लिक करना है तो इसका editable form खुल जाएगा जस्ट आप इसमें जो भी for example मैं about us में changes करना चाहता हूं तो जो भी चीज़ वर्ड जो भी mistake है या फिर जो भी extra add करना कोई वर्ड तो कुछ इस तरीके से आप इसमें add करने के बाद अब जब इसे थोड़ा सब सब्सक्राइब करके यहां पर प्रिव्यू पर क्लिक करोगे जो भी changes हो गया प्रिव्यू पर क्लिक करने के बाद आपको just save button पर क्लिक कर देना है और जब सब कुछ information सही होगा तो आप save button पर क्लिक करोगे यह वापस से सब कुछ वहीं पर चेंज हो जाएगा तो में हो सकते है में जो भी आप changes करोगे कुछ इस तरीके से आपको फड़ा फड़ से दिख जाएगा यहां पर जो भी मैंने वापर changes किया वो सारा changes आपको यहां पर दिख रहा है आप दे सकते एड नहीं करो simple सा अगर आप add करोगे तो वह नमर अड़ हो जाएगा और आपको मोबायल नमबर वही देना जो आप verification में add करते हो उसी वही मोबायल नमबर इसमें नम्मर पर तो कुछ इस तरीके से आप यह जो पिपूल काड है वो गूगल का पिपूल कार्ट रिएट कर सकते हो गूगल के सर्च एजन में इंडेक्स हो जाएगा इनफॉर्मेशन यह शारा और जब भी लोग ने सर्च करेंगे आपके नाम से तो आपका यह जो इंडेक्स क सब्सक्राइब करेंगे और इसी पर कुछ इस तरीके से आपको सो होगा कुछ जैसा कि आप यहां पर देख सकते हो अभी और यह फिलाहल इंग्लिस लांगेज को सपोर्ट करता अभी कोई अधर लांगेज में नहीं है में फ्यूचर बाकी अधर लांगेज को भी एड़ कर हो जाए और जब भी अगर कोई सर्च करें तुसे मिल जाए तो आप कुछ इस तरीके से अपना पेपल कार्ट करेंट कर सकते हो एक वर्चूल बिजनेस कार्ट और यह आपके लिए काफी जादे यूसफुल होगा तो बस आज के लिए इस वीडियो में इतना है अगर वीड कर दो